नमस्कार प्रिय दर्शकों, कल यानी 6 मई 2020, कल का दिन बड़ा ही महत्वपूर्ण है साधकों के लिए। साधकों की अगर बात की जाए तो कल का दिन तो उनके लिए एक स्वर्णिम अवसर है, लेकिन हम आम लोग जो किसी न किसी विघ्न, बाधा और परेशानी से जूझते ही रहते हैं, कहते हैं कोई तन दुखी, कोई मन दुखी और कोई धन बिन रहत उदास। कोई ना कोई दुख, कोई ना कोई परेशानी है, और ऐसी परेशानियों में जहां हम जूझ रहे हैं वहां कल दो जयंती, और दोनों कैसे हैं तो भक्त पालक, भक्तों की पुकार पर ही आने वाले हैं वो। कल नृसिंह जयंती है और साथ ही साथ मां छिन्नमस्ता की भी जयंती है। भगवान नृसिंह के बारे में तो कथा प्रचलित है, आप सभी जानते हैं। भक्त प्रहलाद की पुकार पर खंभे को चीरकर भगवान नृसिंह प्रकट हुए और मां छिन्नमस्ता, इनका नाम ही इसलिए पड़ा क्योंकि अपनी दो सहचरियों की प्यास को मिटाने के लिए इन्होंने अपने गले को काट दिया और अपना गला काटकर अपना खून ही उनको पिलाकर उनकी प्यास उन्होंने बुझाई। इस तरह के वो भक्त पालक, ये दोनों के दोनों, लेकिन दोनों देव उग्रता के स्वरूप माने गए हैं, दोनों के दोनों उग्र हैं। नृसिंह भगवान का स्वरूप तो जग विदित है, नर और सिंह का मिश्रण, तो उनमें क्रोध स्वाभाविक दिखाई पड़ता है। और मां छिन्नमस्ता काली की कोटि की देवी हैं, 10 महाविद्याओं में उनका नंबर छठा है, लेकिन यह भी उग्र देवियों में से एक हैं, उग्र माना गया है इनको। अब आम परिवेश में देखें तो कहा जाता है कि मां छिन्नमस्ता की आराधना ऐसे आप नहीं कर सकते हैं जब तक आप जानकारी इसकी पूरी न रखते हो, किसी की देखरेख में न हो। और मैं कहता हूं ऐसा नहीं है, यह बिल्कुल गलत है। क्यों क्यों ऐसा गलत है? इसको एक उदाहरण से समझिए, एक उदाहरण से समझिए। जब अभी मैंने पिछले दिनों जब मैंने प्राणायाम के बारे में आप लोगों को बताया तो दो तीन महानुभाव, ज्यादा नहीं, लगभग तीन महानुभाव ने कहा कि आप जिस तरह की विधि बता रहे हैं, जब तक लोगों को जानकारी नहीं होगी उनका कोई भयंकर नुकसान हो जाएगा। गलत।
नुकसान और फायदा दोनों को जरा समझा जाए। इसको मैं उदाहरण से समझाता हूं आप सबों के लिए, क्योंकि आप जिन लोगों ने कहा नुकसान होगा, तीन लोगों ने कहा था, इन आप तीनों को बताता हूं और बाकियों को भी समझाता हूं। जैसे ही आपसे किसी ने कहा कि फलाना मंत्र आप जपते हैं इससे आपको नुकसान हो जाएगा, नहीं, इसको समझिए। अगर आप जिम में जाते हैं जिम करने के लिए, तो वहां का जो ट्रेनर होता है वो दो बातें जानता है आपके बारे में। एक, या तो आप बॉडी बिल्डिंग के लिए वहां पर गए हुए हैं, तो जब बॉडी बिल्डिंग के लिए गए हुए हैं तो आपको शुरुआती दौर से सारे नियमों के साथ एक एक स्टेप स्टेप सब कुछ कराता है, ऐसा ही होता है ना। लेकिन अगर आप जाते हैं जिम में और जाकर के ट्रेनर से कहते हैं भैया मेरे मुझे बॉडी बिल्डिंग नहीं करनी है, मैं दिन भर घर में बैठा रहता हूं, शरीर जकड़ गया है, बस नसों को खोलना है, तो वो कहता है कि भाई आप फलाना थोड़ा सा ये कर लीजिए, थोड़ा सा ये कर लीजिए, थोड़ा सा उठक बैठक लगा लीजिए, थोड़ा साइकिल चला लीजिए, यही कहता है ना, जो लोग जाते हैं उनको पता होगा। तो अगर कोई बाहर से जाकर के देखे कहिए क्या ये तो गलत है, नहीं, गलत नहीं है, उनको उतने की ही आवश्यकता है। अब बताता हूं कि गलत और सही मैं यहां भेद क्यों बता रहा हूं। असल में अगर आप इन देवताओं की आराधना, विशेष करके ये उग्र देवता हैं, इनकी जब आराधना किसी उद्देश्य विशेष से ऐसा करते हैं कि मुझे फलाने व्यक्ति का नुकसान करना है, मैं ये संकल्प लेता हूं और इस संकल्प के साथ ही आराधना करता हूं, तो निस्संदेह ये प्रक्रिया उग्र हो गई, ये उग्र प्रक्रिया हो गई और यहां पर आपका नुकसान होना भी तय है अगर आप किसी देख, किसी जानकार की देखरेख में नहीं करते। लेकिन बस आपको थोड़ा सा अपने शरीर को खोलना है, यानी अपने आम जनजीवन में थोड़ी सी परेशानी है और उससे मुक्ति चाहिए, तो बस आप हाथ जोड़ करके प्रार्थना करते हैं, इनके मंत्रों का जप करते हैं और रिजल्ट आपके सामने होता है। मां छिन्नमस्ता के बारे में कहा जाता है ये अद्भुत प्रभाव देने वाली हैं। गुरु गोरखनाथ, गुरु मत्स्य, मत्स्येंद्रनाथ, इन सबों ने मां छिन्नमस्तिका की आराधना की थी, लेकिन उनकी आराधना साधना थी और मैं जो करने की कह, बात कर रहा हूं वो बहुत सामान्य है। प्रिय दर्शकों, पिछले वर्ष भी मैंने नृसिंह चतुर्दशी के अवसर पर आपको भगवान नृसिंह का प्रयोग बताया था। उसमें कई सारे प्रयोग मैंने बताए थे, जैसे ग्रहों की बाधा से अगर आप परेशान हैं, कुंडली में कोई ग्रह आपको पीड़ित कर रहा है तो कैसे मुक्ति पाएं, क्या उपाय करें, घर में कलह क्लेश है तो क्या उपाय करें, जीवन में उत्थान चाहते हैं, मोक्ष चाहते हैं तो क्या उपाय करें। विशेषकर लड़कियों के लिए प्रयोग बताया था कि अगर आपके लिए लड़के आते हैं या लड़के वाले आते हैं देखने के लिए और देख करके ना कहा जा रहे हैं तो आप कौन सा प्रयोग करें, घर में कलह है तो कौन सा प्रयोग करें, इत्यादि मैंने कई सारे प्रयोग बताए थे।
इस बार इस तरह का माहौल नहीं है, हम सभी लॉकडाउन में हैं और लॉकडाउन में चीजें प्राप्त नहीं होगी। उस प्रयोगों में मैंने कई सारी विधियां बताई थी। शत्रुओं से अगर आप पीड़ित हो तो नींबू की माला का मैंने प्रयोग बताया था, कई सारे प्रयोग बताए थे। एक सबसे पहले तो मैं आप लोगों को एक बात बता देता हूं कि वो लोग जिनको सामग्रियां उपलब्ध हैं, याद रखिएगा, भगवान नृसिंह और मां छिन्नमस्ता केवल मेरे द्वारा बताए गिने चुने इन समस्याओं से नहीं, भक्त प्रहलाद की समस्या को सुनकर खंभे को चीर कर वो बाहर आ गए थे। हमें बस गुहार लगानी है आर्त भाव से, प्रहलाद की तरह वो चले आएंगे। उसकी चिंता आप मत करिए कि वो आएंगे कि नहीं, आपको इसमें संशय नहीं होना चाहिए। आपको बस विश्वास होना चाहिए, प्रहलाद वाला विश्वास कि हम में तुम में खड़ग खंभ में हर जगह है वो, खड़ग में भी हैं और खंभ में भी हैं, हर जगह। तो भगवान कहीं से भी निकल आएंगे। तो विश्वास के साथ करना है। तो मैं एक काम करता हूं, ऊपर आपको ये लिंक दे दे रहा हूं, ये वीडियो जाकर के देख लीजिए। अगर आपको सामग्री मिलती है तब तो फिर आप सामग्री के द्वारा आपकी जो समस्या है, मैंने कई सारी समस्याओं का सामग्री के साथ प्रयोग बताया है। इस लिंक को देख करके आप वो वीडियो देख लीजिए, उसमें सारे प्रयोग हैं, आप वो कर लीजिए। भगवान नृसिंह की कृपा इतनी अद्भुत है, इतनी अद्भुत है। एक और बात, उग्र देवताओं की आराधना में और सामान्य जो उग्र देवता नहीं है उनकी आराधना में एक अंतर होता है। उग्र देवता जितना जल्दी कुपित होते हैं वैसे ही उतना ही जल्दी वो फायदा भी पहुंचाते हैं। और चूंकि मैंने कहा कि हमारा यहां उद्देश्य कोई वैसा है ही नहीं, हम बॉडी बिल्डिंग करने नहीं आए हैं, हम यहां पर सिद्धि और किसी विशेष प्रयोजन से नहीं आए हैं। हमारा प्रयोजन बस सामान्य है, हमारी जीवन की बस ये छोटी मोटी समस्याएं, और ये तो भगवान का नाम भर लेने मात्र से ये समस्याएं समाप्त हो जाने वाली हैं। तो आपको ये नहीं सोचना कि ये मंत्र नुकसान करेंगे। नुकसान कब करेंगे? जब आप पूरी तरह से, जैसे प्राणायाम में भी आपने कहा, तो प्राणायाम नुकसान कब करेगा? जब समाधि की अवस्था में जाने के लिए कोई व्यक्ति पूरी तरह से कमर कस के उतर जाए और बिना जानकारी के, पूरी तरह जानकारी न ले किस चक्र से किस चक्र तक मुझे पहुंचना है और कैसे फिर बाहर निकलना है, तो वो गलती होगी। लेकिन एक आम जनमानस जहां सामान्य मेहनत नहीं करता, तो किसी के फेफड़े जाम हो रहे हैं, तो कोई सांस नहीं ले पा रहा है, तो किसी का बाईपास हो रहा है, उन लोगों के लिए वो रामबाण औषधि था। तो उसमें कोई संशय नहीं, बताने से पहले मुझे भी पता है ये बात। वैसे ही इन मंत्रों के बारे में भी मैं जानता हूं और मैं खुद भी करता हूं। क्यों? क्योंकि ये जानता हूं कि ये सामान्य हमारी जो चाहते हैं वो बहुत छोटी हैं और छोटी चाहतों में कोई समस्या नहीं हो सकती। तो सबसे पहले तो आप जाकर के वो कर लीजिए। अब आज चूंकि मैं बैठा हूं तो प्रयोग तो बताऊंगा ही।
भगवान नृसिंह का जो बीज मंत्र है वो बड़ा ही श्रेष्ठ मंत्र है, छ्रौम। क्षत्रिय वाला जो संयोगी छ है उसमें र नीचे लगा हुआ छ्रौम। ये छ्रौम भगवान नृसिंह का बीज मंत्र है। इस मंत्र को अगर मन में जपा जाए, है नहीं समय मान लिया जाए कि आप परेशानी में हैं, ऋण, रोग, रिपु, किसी प्रकार की समस्या, हम इन्हीं से जूझते हैं और हमें भगवान की याद आती है। तो भक्त वत्सल भगवान नृसिंह, अगर हम उनका ये बीज मंत्र मन में सदैव जपते रहें तो ये समस्या से बाहर निकाल देंगे। लेकिन इन दोनों की जो आराधना है, विशेषकर पहले मैं भगवान नृसिंह की बताता हूं और आज विशेष रूप से मां छिन्नमस्ता की आपको बताने जा रहा हूं। सायंकाल और मां छिन्नमस्ता की जो आराधना है वो रात्रि में होती है। भगवान नृसिंह का प्राकट्य उत्सव सायंकाल ही होता है, सायंकाल ही वो आए थे, न दिन है न रात है, ये सभी जानते हैं, बीचों बीच उस समय था वो, तो उसी समय उनकी विशेष आराधना करनी चाहिए। पीत वस्त्र धारण करके या श्वेत वस्त्र धारण करके और घर में ही बैठकर उत्तराभिमुख होकर के और घी का दिया जला करके, कर्म साक्षी दीपक जला करके, और बाकी सूर्य भगवान की जो मैं आराधना बताता हूं, सेम, सेम प्रक्रिया, पहले भगवान का ध्यान करके अपने ऊपर जल छिड़क करके, आसन पर जल छिड़क करके, आपको बस वही सेम प्रक्रिया करनी है। पूजा पाठ जब भी करनी हो वही प्रक्रिया करनी होती है। और फिर संकल्प लेकर के मंत्र जप करना होता है, प्राणायाम इत्यादि करके। वो सब बार बार बताना समय की बर्बादी होती है। तो आप अब आपकी जो कामना है, जो सामान्य रोग रिपु ऋण से आप परेशान है, याद रखिएगा अगर रिपु से परेशान भी हैं तो किसी व्यक्ति विशेष को नुकसान हो, ऐसी कल्पना करना ही समस्या का कारण बनता है और उसी के लिए कहा जाता है यह गलत है। नहीं तो अगर आप ये कहते हैं कि मैं परेशान हूं, मेरे मुझे लोग परेशान कर रहे हैं, मेरे शत्रु मुझे परेशान कर रहे हैं, मैं रोग से परेशान हूं, मैं ऋण से, वहां पर आप किसी के विशेष पॉइंट नहीं करते हैं, तो पॉइंट नहीं करते तो आपको समस्या नहीं होने वाली, आपको हार्म नहीं होगा। तो फिर आप संकल्प लेकर के, मैंने बताया था पिछले बार 11, इस बार भी बता देता हूं, 11 माला कम से कम आपको मंत्र जपना है। कौन सा मंत्र? तो वो मंत्र आपके सम्मुख पढ़ देता हूं। भगवान नृसिंह का अत्यंत श्रेष्ठ मंत्र है, बहुत श्रेष्ठ मंत्र। इसको तो वैसे भी अगर आप मन में जपते रहें, कई बार लोग मुझसे कहते हैं कि मैं नौकरी में हूं और जहां पर हूं वहां पर मेरे खिलाफ षड्यंत्र लोग करते रहते हैं, मुझे नीचा दिखाने का प्रयास करते हैं, मुझे परेशान करते हैं। तो एक तो श्रौम, ये बीज मंत्र आप मन में जपिए, आपके शत्रु धाराशायी हो जाएंगे। शत्रुओं को चीर के रख देते हैं भगवान नृसिंह। बस आपको किसी शत्रु की कामना नहीं करनी है। भक्त प्रहलाद ने, भाई उनके पिता थे हिरण्यकश्यपु, कोई कामना नहीं की थी कि आप इनको मारने के लिए आइए, वो खुद अपना देख लेंगे, उनकी ये जिम्मेवारी है कि कौन आपका शत्रु है। मंत्र एक बार सुन लीजिए मेरे मुंह से, और इसी मंत्र को कम से कम 11 माला। उग्रम वीरम महाविष्णुम ज्वलंतम सर्वतोमुखम नृसिंहम भीषणम भद्रम मृत्योर्मृत्यु नमाम्यहम।
इस मंत्र का ग्यारह माला कम से कम जप अवश्य करिए। और चूंकि समय सायं काल का है तो जो लोग कार्यस्थल पर हो वो या जो घर में रह करके काम करें, सबके लिए पर्याप्त समय है, आसानी से कर सकते हैं, बहुत आसानी से कर सकते हैं। कोई बहुत ज्यादा ऐसा नहीं कि सुबह सुबह करना है, कोई चिंता हो जाएगी। एक दूसरा, ग्यारह माला जप करने के बाद सदैव भगवान से प्रार्थना किया जाता है, तो भगवान नृसिंह से प्रार्थना करने के लिए नृसिंह गायत्री से उनकी प्रार्थना करनी चाहिए। ओम वज्रनखाय विद्महे तीक्ष्ण दंष्ट्राय धीमहि तन्नो नरसिंह प्रचोदयात्। ये नरसिंह गायत्री है, नृसिंह गायत्री, इसी से उनकी प्रार्थना कर लेनी चाहिए और जो आपने जप किया है हाथ में जल लेकर के उन्हीं को अर्पण कर देना चाहिए। हमेशा याद रखिए कि जब भी आप कोई जप करते हैं, जब भी कोई मंत्र जपें आप, कोई भी, तो उस जप के अंत में हाथ में जल लेकर के और जो जिस देवता का आपने जप किया है, अगर देवी का जप किया है तो ऐसा कहना चाहिए कि देवी के बाएं हाथ में दे रहा हूं। अब संस्कृत में इसको बोला जाता है वाम हस्ते निवेदयामि। खैर आप इसको हिंदी में भी मन में सोच सकते हैं। अगर देवता का जप किया है तो उनके दाहिने हाथ में, हाथ में, उनके दाहिने हाथ में, हाथ में क्यों कि जब जरूरत पड़े तो आपको वो दे दें, तो उनके दाहिने हाथ में देना चाहिए, और देवी हैं तो उनके बाएं हाथ में। तो ये भगवान नृसिंह का था। मैंने ज्यादा इस लिए इस विषय में नहीं बताया क्योंकि मैंने अभी बताया था, लिंक ऊपर दे दिया हूं, उस लिंक को देख करके आप बाकी चीजें जान लीजिएगा। अब आ जाइए मां छिन्नमस्ता की आराधना की ओर चलते हैं। प्रिय दर्शकों, मां छिन्नमस्ता विद्या, धन, मान, सम्मान, शत्रु का नाश, हर प्रकार की समस्या से मुक्ति कराने वाली, लाभ दिलाने वाली, समाज में यश और विजय देने वाली है। सीधी सी बात है, आप सभी जानते हैं दस महाविद्याओं में से एक हैं और इनकी कृपा तुरंत हो जाती है। जैसे आप लोगों ने मां मातंगी की आराधना की थी और मां मातंगी ने आपको तुरंत ही प्रभाव दिखाया, आप सबों ने लगातार बताया कि मां मातंगी की कृपा मिल रही है, वैसे ही मां छिन्नमस्ता ये उग्र देवी हैं लेकिन तुरंत अपना प्रभाव देती हैं। अब यहां पर इनके साथ थोड़ा नियम है, उसे समझिए। इनकी आराधना मध्य रात्रि में होनी चाहिए, तो ये सबके लिए नहीं है। अगर आप तैयार हैं, फिर से दोहरा दूं, डरना उनको है जो किसी ऐसे उद्देश्य से करें जहां किसी को हम क्षति पहुंचाने वाले हैं। अगर ऐसा नहीं है तो आप निश्चिंत हो जाइए, आप कोई अपराध नहीं कर रहे हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इनकी आराधना रात्रि में होती है। रात्रि में नीला अथवा काला रंग का वस्त्र धारण करके दक्षिण अथवा पश्चिम दिशा की ओर मुख करके बैठना चाहिए। तिल तेल का दिया, जहां भगवान नृसिंह की आराधना में घी का दिया जलाना होता है, यहां पर तेल का दिया जलाना चाहिए। तिल तेल का दिया जलाइए और दक्षिण अथवा पश्चिम दिशा की ओर मुख करके पवित्र होकर के बैठ जाइए, एकदम मन को शांत करके। मां की अगर तस्वीर आपके सम्मुख है तो रख लीजिए, नहीं है तो मन में, हृदय में कहीं देख लीजिए तस्वीर। आप मेरे यहां स्क्रीन पर देख रहे हैं, इनकी यही तस्वीर है, ऐसी ही तस्वीर में दिखाई पड़ती है हर जगह। आप इनकी यही तस्वीर अपने मन मंदिर में बसा लीजिए।
और बस संकल्प लीजिए, सारी पूजा विधि वही रहेगी, क्योंकि इस लॉकडाउन में कोई सामग्री नहीं मिलनी है तो मैं सामग्री वाला उपाय ही नहीं बता रहा हूं आपको, बस केवल मंत्र जपने के लिए बता रहा हूं, और मंत्र जप से श्रेष्ठ कुछ हो नहीं सकता। तो आप संकल्प लीजिए, और रात्रिकाल है, बड़ा प्रभाव तुरंत मिलेगा। जयंती है, कम से कम 11-21, मंत्र बहुत छोटा है, 11-21 जितना आपसे हो सके आप संकल्प लेकर के इस मंत्र का जप करिए। जिसकी परेशानी जितनी बड़ी हो, नोट करिए मेरे इस बात को, जिसकी परेशानी जितनी बड़ी हो, मान लीजिए घर में बहुत परेशानी चल रही, आप पति पत्नी दोनों बैठ करके करिए, आप पति पत्नी दोनों बैठ करके करिए, 21 माला आपकी पत्नी कर दें, 21 माला आप कर दीजिए, हो गया काम। फिर से कहूंगा नुकसान नहीं है, नुकसान तब जब आप किसी का नुकसान करना चाहें, अन्यथा डरने की कोई आवश्यकता नहीं। तो आप पति पत्नी दोनों बैठ करके किसी किस माला कर दीजिए, प्रभाव सामने। ये तुरंत प्रभावी हैं और तुरंत प्रभाव दे देती हैं, तुरंत। वैसे नियम कहता है कि किसी भी मंत्र का त्वरित प्रभाव देखना है तो कम से कम 10,000 की संख्या होनी चाहिए। तो 10,000 की संख्या आम लोगों को करने में हो सकता है दिक्कत हो, आपको करने में 10,000 समस्या हो जाएगी, लेकिन आज जयंती है और मां की कृपा तुरंत मिल जाएगी। सो आपको ज्यादा चिंता की आवश्यकता नहीं। संकल्प लेकर के 21-21 माला आप पति पत्नी जप लीजिए, अन्यथा आप अकेले जप लीजिए। सबके लिए कह रहा हूं मैं, तो ये तक गिनती के दो चार समस्या बताया हूं, आपकी जो समस्या हो। अब इससे ज्यादा क्या बड़ा उदाहरण दूं कि मां ने अपना खुद का गला काट के रक्त पिला दिया, ऐसी है ये, ऐसी है ये भक्तवत्सल। तो इतना बड़ा भक्तवत्सल आपके सम्मुख खड़ा है, बस इनसे मांगिए क्या चाहिए आपको, श्रद्धापूर्वक आप इनसे मांग करिए, ये दे देंगी। मैं मंत्र बता देता हूं, मंत्र को 2 4 5 बार पहले पढ़ लीजिएगा, गलती ना हो, एक तुरंत याद हो जाएगा, कोई बहुत कठिन मंत्र है नहीं। लक्ष्मी से लेकर सरस्वती तक सब कुछ प्राप्त हो जाएगा। जिनको लक्ष्मी चाहिए उनको लक्ष्मी मिलेंगी, जिनको सरस्वती यानी विद्या चाहिए उनको विद्या मिलेगी। विशेषकर जिनको विद्या की कामना है वो भी ये कर सकते हैं। मैं मंत्र बता देता हूं, मंत्र है श्रीम ह्रीम क्लीम ऐम वज्र वैरोचनीय हुम हुम फट स्वाहा। श्रीम ह्रीम क्लीम ऐम वज्र वैरोचनीय हुम हुम फट स्वाहा। यहां पर प्रायः लोग मुझसे पूछते हैं ह्रींग है या ह्रीम है? ह्रीम क्लीम, म का मैं उच्चारण कर रहा हूं, यही बोलिएगा। और मात्रा कम से कम बढ़ा के रखिएगा जितना अधिक से अधिक हो सके। और बस जप करने के बाद मां के बाएं हाथ में जब जप पूरा कर लीजिएगा तो हाथ में जल लीजिएगा और मन ही मन कल्पना करिएगा कि हे मां, जो संख्या मैंने संकल्प में कहा था कि इतना जप करूंगा, मैंने जो जप किया उस जप से जो शक्ति उत्पन्न हुई वो शक्ति मैं तुम्हारे बाएं हाथ में अर्पित करता हूं। पुनः जो शक्ति उत्पन्न हुई, जो फल प्राप्त हुआ, वो मैं तुम्हारे बाएं हाथ में अर्पित करता हूं। बस इतना करके आसन के नीचे जल लगा करके और जा करके सो जाइए। ये मध्यरात्रि के काल की बात है, ध्यान रखिएगा कि 3 बजे से पहले ही, दो ढाई तीन, तीन बजे से पहले ही, यानी कि ब्रह्म मुहूर्त हो जाता है 3 बजे, उससे पहले समाप्त कर लेना है। तो 11, साढ़े ग्यारह, बारह बजे से शुरू करिए और 2-3 घंटे से ज्यादा कर नहीं सकते, इससे ज्यादा नहीं करना, इसी टाइम में इसको करना है। फिर कई लोग पूछेंगे कि इसको बाद में भी कर सकते हैं, करने को तो कर सकते हैं, लेकिन आज का जो काल है, आज का जो समय है, वो बहुत श्रेष्ठ है और तुरंत प्रभाव देने वाला है। तो प्रिय दर्शकों, मैंने दो प्रयोग बताए। नृसिंह भगवान का प्रयोग करिए, मां छिन्नमस्ता का प्रयोग अवश्य करके देखिए। जो लोग बहुत ज्यादा परेशानी से जूझ रहे हैं, ये तुरंत प्रभावी हैं, याद रखिएगा मेरी बात को, तुरंत महाविद्याओं का प्रभाव जग विदित है और उसमें भी ये तुरंत प्रभाव देने वाली है, करके आप देखिए। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं ये प्रयोग आपको लाभ देंगे, आपकी समस्याओं से आपको मुक्ति दिलाएंगे। बाकी मां की कृपा तो सब पर हो ही रही है। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।